नमस्कार, वन इंडिया में आपका स्वागत है। मेरा नाम अविनाश है। Sunil Gavaskar महान बल्लेबाज हैं भारत के और सबसे पहले टेस्ट क्रिकेट में 10,000 रन बनाने वाले वो बल्लेबाज भी बने थे। खैर, Sunil Gavaskar ने आगामी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप से पहले एक इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने कई सारे सवालों के जवाब दिए हैं। हालांकि विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में Team India की प्लेइंग इलेवन क्या होगी, इसको लेकर हर किसी को माथा पच्ची है कि भाई विराट कोहली किन खिलाड़ियों को अपनी टीम में जगह देंगे। हालांकि गेंदबाजों को लेकर ज़्यादा चिंता है कि चार तेज़ गेंदबाजों के साथ विराट कोहली मैदान पर उतरते हैं या फिर तीन दो के फॉर्मेशन के साथ चलते हैं, यानी कि दो स्पिनर और तीन तेज़ गेंदबाज। अब इस पर Sunil Gavaskar ने अपनी राय दी है और उन्होंने जेन्युइन राय दी है। Sunil Gavaskar का मानना है कि भारत को तीन पेसरों के साथ और दो स्पिनर के साथ जाना चाहिए, यानी कि Ashwin और Jadeja. इसके पीछे का लॉजिक भी Sunil Gavaskar ने बताया है। उन्होंने कहा है कि देखिए, इस समय Southampton में काफ़ी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, पिच काफ़ी ज़्यादा सूखी है, ऐसे में वहाँ पर स्पिनरों के लिए काफ़ी ज़्यादा टर्न मिल सकता है उन्हें और ऐसे में स्पिनर्स Team India की जीत में अहम भूमिका निभा सकते हैं। तो Ashwin और Jadeja को इस फाइनल मुकाबले में खेलना चाहिए। वहीं जब Ashwin के बारे में पूछा गया तो इस पर Sunil Gavaskar ने कहा कि देखिए, मुझे ईरापल्ला प्रसन्ना, ईरापल्ली प्रसन्ना और हरभजन सिंह दोनों ही गेंदबाज बहुत ज़्यादा पसंद थे और दोनों के पास वेरिएशन काफ़ी ज़्यादा थे। ठीक उसी तरीके से मुझे आर Ashwin को भी गेंदबाजी करते हुए देखना बहुत पसंद है। इनके पास कैरम बॉल है, फ्लिपर है और बहुत ही अच्छी गेंदबाजी करते हैं, चतुराई भरी गेंदबाजी करते हैं और इसी वजह से मैं आर Ashwin को विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में खेलते हुए देखना पसंद करूंगा। उम्मीद है कि आर Ashwin Sunil Gavaskar की उम्मीदों पर खरे उतरे और भारत के लिए इस मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा विकेट्स भी हासिल करें। वैसे एक बात जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं, न्यूजीलैंड के टीम में ज़्यादातर लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज हैं और आर Ashwin का रिकॉर्ड लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाजों के खिलाफ शानदार रहा है। तो ऐसे में आर Ashwin न्यूजीलैंड के इन लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाजों के खिलाफ मुश्किलें पैदा कर सकते हैं। उम्मीद तो यही करेंगे, बाद बाकी देखते हैं कि फाइनल मुकाबला कौन सी टीम जीत हासिल करती है। इस खबर में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।